नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि तुर्की पाकिस्तान का मित्र देश है और उसकी कई डिफेंस से रिलेटेड चीज़ें बनाता भी है और साथ ही दोस्तों उसके अंदर मदद भी करता है। और अभी दोस्तों वह इंडियन नेवी के भी एक प्रोजेक्ट के अंदर काम कर रहा है अपनी कंपनी के द्वारा। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, कल ही हिंदुस्तान टाइम्स ने यह रिपोर्ट किया कि हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड को एक बड़ा ऑर्डर मिल सकता है इंडियन नेवी की तरफ से इस साल के अंत तक, और ये कॉन्ट्रैक्ट होगा पांच फ्लीट सपोर्ट शिप के लिए, जो कि दोस्तों बहुत बड़ा रोल निभाते हैं किसी भी Warship को spare part, fuel, food, weapon और अन्य चीजों की सप्लाई करने के लिए। लेकिन दोस्तों जून 2019 में इसी हिंदुस्तान शिपयार्ड ने TAIS, जो कि दोस्तों तुर्की शिप बिल्डिंग कंपनीज का एक संगठन है, उसे सिलेक्ट किया था इसी प्रोजेक्ट के लिए और उन्हें दोस्तों रशिया और जर्मन कंपनीज के ऊपर सिलेक्ट किया गया था। और कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से TAIS को हिंदुस्तान शिपयार्ड को डिजाइन और मशीनरी की सप्लाई करनी थी इन पांच शिप्स को बनाने के लिए, और इस पूरे प्रोजेक्ट की कीमत 2.3 बिलियन डॉलर होनी थी और साथ ही ये आठ साल के अंदर पूरा होना था। लेकिन दोस्तों ये प्रोजेक्ट डिले हो गया और इसके पीछे कारण ये था कि तुर्की ने डायरेक्टली पाकिस्तान को सपोर्ट किया था जम्मू और कश्मीर के ऊपर बयान देकर। लेकिन अभी जो रिपोर्ट आ रही है हिंदुस्तान टाइम्स की तरफ से, वो ये कहती है कि तुर्किश कंपनी के साथ में ये प्रोजेक्ट शुरू हो सकता है अगर एक बार हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड को इंडियन नेवी की तरफ से ये ऑर्डर मिल जाएगा। और माना जा रहा है अक्टूबर 2021 तक ये फाइनल हो सकता है और इसके अंदर बहुत से इंडियन वेंडर भी शामिल होंगे और तुर्किश कंपनी आगे बढ़ते हुए ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी भी करेगी और साथ ही मेक इन इंडिया को भी सपोर्ट करेगी। हालांकि दोस्तों Warship की तुलना में इन शिप्स की ज़्यादा वैल्यू नहीं है, लेकिन जब से इंडियन नेवी ने कहा है कि वह मिशन बेस्ड डिप्लॉयमेंट करेगी Warship की, इसका मतलब यह है कि वे कई महीनों तक दूर डिप्लॉय होंगे, तो ऐसे में इन शिप्स का महत्व बढ़ जाता है। और साथ ही ये इंडियन नेवी के सबसे बड़े शिप होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इनकी लंबाई 230 मीटर होगी और इनकी डिस्प्लेसमेंट पैंतालीस हजार टन होंगी। इसका सीधा सा मतलब ये है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर से थोड़े छोटे ही होंगे। अब दोस्तों बात आती है पाकिस्तान लिंक की। पहली बात तो ये तुर्की के लिए इंडिया के अंदर सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट होगा। 2018 के अंदर पाकिस्तान नेवी ने भी अपने पीएनएस मोविन, जो कि एक फ्लीट सपोर्ट शिप ही था, उसे तुर्किश कंपनी की मदद से बनाया था। हालांकि ये इंडिया के जो शिप ऑफर किए जा रहे हैं उनसे काफी छोटा था, ये केवल 17,000 टन का ही था। और इसी शिप को बनाने के लिए जिस एसटीएम ने कॉन्ट्रैक्ट जीता था, 2016 में भी इसी कंपनी ने साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट जीता था पाकिस्तान के अंदर, उनकी French design Agosta 90 B submarine को अपग्रेड करने के लिए, जिसके अंदर उसके लिए नए सोनार, पेरिस्कोप, इलेक्ट्रॉनिक और सेल्फ डिफेंस सिस्टम लगाए जाने थे। और 2018 के अंदर ही पाकिस्तान ने यह अनाउंस किया था कि उन्होंने तुर्की की मिलगेम क्लास के कॉर्वेट के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया है और ये कॉर्वेट स्मॉल Warship ही होते हैं 2000 टन की डिस्प्लेसमेंट के साथ में और ये मिसाइल, टोरपीडो, एंटीशिप और एंटी सबमरीन वारफेयर और एयर डिफेंस रोल के लिए भी जाने जाते हैं। और 2018 के अंदर इस डील की कीमत 1.5 बिलियन डॉलर थी, जो कहा गया था कि तुर्की की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट डील है। और इस डील के हिसाब से दो कॉर्वेट तुर्की की एक शिपयार्ड के अंदर बनाए जा रहे हैं और दूसरे दो शिप कराची के अंदर बनाए जा रहे हैं। और ये चारों शिप चाइनीज के द्वारा बनाई गई medium range surface to air missile system को कैरी करेंगे। अब दोस्तों सवाल ये आता है कि वही कंपनी हमारा भी शिप बनाने में मदद करेगी, उसके अंदर डिज़ाइन भी बनाएगी, टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र करेगी और पाकिस्तान नेवी के लिए भी वो शिप बना रही है। तो ऐसे में दोस्तों क्या ये सही होगा? तो पहले मैं आपका बताना चाहूँगा, हम केवल फ्लीट सपोर्ट वेसल ही बनवाने जा रहे हैं, कोई भी Warship, कॉर्वेट या फ्रिगेट नहीं बनवा रहे हैं। और दूसरी बात, हमारे शिप के अंदर जो भी सिस्टम लगे होते हैं वो सारे हमने खुद ने बनाए हैं या फिर कुछ एक के अंदर हमने रशिया के साथ में डील की हुई है। तो इससे दोस्तों किसी भी तरह की टेक्नोलॉजी का ब्रीच नहीं होगा पाकिस्तान के साथ में। और दूसरी बात, तुर्की की कंपनी अगर हमें ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी कर रही है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वह पाकिस्तान के साथ काम कर रही है या नहीं। तो इससे हमारे शिपयार्ड को एक एबिलिटी ही मिलेगी। धन्यवाद, जय हिंद।